I have a couple of proposals for deepening the tax base. First, security transaction tax on futures and options of securities is proposed to be increased to 0.02% and 0.1% respectively. हे दोस्तों, LTCG यानि Long Term Capital Gain Tax, STCG यानि Short Term Capital Gain Tax और STT यानि Security Transaction Tax बढ़ दाने से क्या आप प्रेशान हैं या आप समझना चाहते हैं कि आपका इस्तोक मार्केट पोर्टफोलियो या Mutual Fund पोर्टफोलियो में इसका क्या असर पड़ेगा? तो आप बिल्कुल सही platform में हैं, आप इस वीडियो को अन तक जरूर देखें, सबसे पहले एक एक तीनो term का definition समझते हैं, LTCG यानि Long Term Capital Gain Tax इसे एक example से समझते हैं, जैसे अगर आप HUL यानि हिंदूस्तान Unilever का एक share आज 2700 रुपीज में खरीचते हो और एक साल के बाद उ LTCG के रूप में जो टेक सरकार को पे करना पड़ता था, 10% के हिसाब से पे करना पड़ता था, तो आपको 100 रुपीज का 10% यानि 10 रुपीज पे करना पड़ता था, लेकिन अब आपको 100 रुपीज का 12.5% के हिसाब से 12.5 रुपीज पे करना पड़ेगा, ठीक उसी तरह से STCG यानि short term capital gain tax इसे भी एक example से समगते हैं जैसे आप हिंदुस्तान इनिलिवर का ही example लो आप एक share 2700 रुपीज में आज खरिदते हो और आप 2800 रुपीज में एक साल के अंदर ही बेश देते हो तो आपको जो return मिला 2800 रुपीज माइनस 2700 रुपीज यानि 100 रुपीज का तो आपको पहले tax pay करना पड़ता था 100 रुपीज का 15% यानि 15 रुपीज लेकिन अब जो है tax pay करना पड़ेगा 100 रुपीज का 20% तो 20 रुपीज पे करना पड़ेगा यानि short term capital gain tax भी आपका बढ़ गया ठीक उसे तरह से आप समझते हैं कि STT यानि security transaction tax यानि जब आप कोई share खरीटते है या बेशते हो चाहे stock delivery यानि long term के लिए खरीटते हो intraday यानि same day में buy करके sell कर देते हो या future option करते हो तो आपको हर एक transaction में कुछ न कुछ tax pay करना पड़ता है इसे आप समझते हो GST के तरह यानि आप जब भी कोई chocolate एक रूपीज का भी अगर खरीटते हो फिर भी आपको कुछ न कुछ GST pay करना पड़ता है ठीक उसी तरह से आप STT के रूप में सरकार को चाहे आप share market से कुछ भी खरीदो आपको कुछ न कुछ tax pay करना ही पड़ेगा इसे हम example से समझते ही अगर आप HUL यानि हिंदुस्तर रूपीज का ही एक share 2700 रूपीज में आप खरीदते हो यानि stop delivery में लेते हो long term के लिए तो आपको 0.1% STT pay करना पड़ता है यानि 2700 का 0.1% 2.7 रूपीज यानि 2.7 रूपीज आपको tax pay करना पड़ता है ठीक उसी तरह से अगर आप HUL का share 2800 रूपीज में एक साल के बाद बेचो या 6 मेना के बाद बेचो आपको 2800 रूपीज का 0.1% फिर से pay करना पड़ेगा और फिर 2800 का 0.1% 2.8 रूपीज फिर से आपको tax pay करना पड़ता है ठीक उसी तरह से intraday यानि आप अगर same day में buy करके sell कर देते हो तो उसमें भी आपको 0.025% tax pay करना पड़ता है ठीक उसी तरह से option sell करने पर 0.0625% और future sell करने पर 0.025% tax pay करना पड़ता है long term delivery और intraday पर STT पर कोई change नहीं हुआ लेकिन future और option में अब change हो गिया अब option sell करने में 0.0625% के बजाए आपको 0.1% और future sell करने पर 0.0125% के बजाए 0.02% tax देना पड़ेगा इसे हम एक example से समझते ही जैसे कोई trader निफ्टी फूचर sell करता है at the rate 24,500 पर और निफ्टी का lot size है 25 तो contract value हो गया 24,500 इंटो 25 यानि 6,12,500 आप STT पर करना पड़ेगा 6,12,500 इंटो 0.02% यानि 123 रुपीज आप STT पर करना पड़ेगा पहले लगता था 6,12,500 का 0.0125% यानि 77 रुपीज पेताना पड़ता था ठीक उसी तरह से अगर कोई trader 25,000 strike call का option at the rate 200 रुपीज sell करता है तो उसे premium मिलेगा 200 इंटो 25 इंटो 5,000 अब 5000 पर tax देना पड़ेगा 5000 इंटो 0.1% यानि 5 रुपीज और पहले देना पड़ता था 5000 का 0.0625% यानि 3.0 रुपीज अब आपको LTCG, STCG और STT में कैसे tax calculate करते हैं समझा गया होगा अब next part में देखेंगे इसे बढ़ाने से हम investor और trader को तो बहुत नुक्सान हो रहा है लेकिन सरकार को कितना फायदा है या सरकार सोने देने वाली मुर्गी यानि stock market को मार कर एक बार ही सारा अंडा निकालना चाहती है इसलिए आप इसका next part को जरूर देखें Thank you for watching this video